हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सबों का मेरे JHARKHAND KINDO TERRACE GARDEN में मैं फिर एक बार स्वागत करती हूँ। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप अच्छे ही होंगे। अभी दिन के सवेरे के लगभग नौ बजे हैं, मैं अपने गार्डन में आई हूँ। और फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल जो भी देख रहे हैं अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो प्लीज़ रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी, ताकि आपके पास उन सब वीडियो जितने भी मैं नए वीडियो डालती हूँ उनकी नोटिफिकेशन आप सबों को मिल सके। फ्रेंड्स, मैं आज आप सबों से ए, मैंने एक छोटी सी ग्रीन हाउस बनाई हूँ, उसे आप सबों से दिखाना चाहती हूँ। फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पर भिंडी के पौधे बीज लगाई थी, लेकिन ठंड की वजह से ग्रोथ नहीं कर पाए। तो मैंने सोचा कि मैं एक छोटी सी ग्रीन हाउस बनाती हूँ ताकि उन सबों की अच्छी तरह से बीज अंकुरित हो सके। मैंने इसे लगाए हुए बहुत समय हो गया है, दो डेढ़ सप्ते। इनमें जब अंकुर नहीं हो रहा था तो मैंने इनको पानी देना भी छोड़ दिया है। और देखिए, इन इसमें मैंने रेड कलर का जो साग होता है, भाजी, जिसे हमारे यहाँ तो भाजी साग कहा जाता है, और ये भी बहुत समय हो गया था, सप्ताह दिन से ऊपर हो गए थे। अभी छोटे-छोटे से रेड रेड सा अंकुरित हो रहा है। मैं सोची थी पुराने बीज हैं और यह अंकुरित नहीं होगा। मैंने जैसे ग्रीन हाउस बनाई हूँ, आप सब भी इसी तरह से बड़े ही आसानी से बना सकते हैं। मैंने भी पहली बार बनाई हूँ। मैंने बना कर देखी कि इसमें पौधे बीज बने अंकुरित हो पाते हैं या नहीं। तो मैं देख रही हूँ कि इसमें कुछ बीज अंकुरित होने लग गए हैं, इसलिए मैं आप सबों से शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने इस तरह के एक डिब्बे लिए ली हूँ। देखिए, आप भी बड़ी ही आसानी से ऐसे बीज अंकुरित कर सकते हैं। मैंने 24 घंटे के लिए जितने भी बीज थे सभी बीजों को भिगो लिया है और इसमें डाल दी हूँ। देखिए, खोल के दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने बहुत सारे बीज, मैंने पहले भी बीज मिट्टी में दबाई लगाई थी, लेकिन वह बहुत ही कम, एक दो ही अंकुरित हुए हैं। लेकिन मैंने इसे इस तरह से तैयार कर के अभी आज मैं इसे शाम के समय लगा दूँगी। देखिए, भिंडी के भी इसमें बीज अच्छी तरह से अंकुरित हो गए हैं और मैंने लोबिए के, लौकी के, कद्दू के सभी बीजों को मैंने, खीरे के सभी बीजों को मैंने इसमें भिगो के एक टिश्यू पेपर मैंने नीचे लगा लिया था। फिर उसके ऊपर से मैंने पानी छिड़काव करके उस भीगे हुए बीज को मैं डाल दी थी। अभी लगभग चार दिन हो रहे हैं और इसे ऐसे ढक देती हूँ और ढक्कन पूरी तरह से बंद नहीं करती हूँ ताकि उसके अंदर हवा आती जाती रहे और इसे मैं अंदर में सेडी एरिया में रख देती हूँ। और दिन में जब कभी इनके पानी सूख जाते हैं तो मैं थोड़े थोड़े से इनमें छिड़काव कर देती हूँ। अभी इसके जितने भी बीज अंकुरित हुए हैं उसे मैं आज शाम के समय अपने पोट प्लांटर में शिफ्ट कर दूँगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया इस छोटी सी टिप्स के तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching friends, bye bye, नमस्कार।